ओम नारायण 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 नारायण। सब मित्रों को राम राम। दोस्तों, इस हफ्ते शुक्रवार को मैंने तीन फिल्में थिएटर में देखी थी। सबसे पहले तो दृश्यम टू, उसके बाद में <laughs> एक ऐसे फिल्म जो फिल्म के नाम पर ही मजाक थी, मिस्टर मम्मी, उसका Review अगर आपने नहीं देखा तो वो ज़रूर देखना। और सबसे अंत में मैंने The Menu देखी थी, हॉलीवुड की एक नई साइकोलॉजिकल थ्रिलर फिल्म है। मैंने इसका ट्रेलर देखा था और मैं ट्रेलर देखकर बहुत बहुत ज़्यादा उत्सुक हो गया था इस फिल्म को देखने के लिए कि यार कुछ नया दिख रहा है। और साइकोलॉजिकल थ्रिलर फिल्म्स वैसे भी मुझे बहुत पसंद है। और जिस प्रकार से जो ट्रेलर था वो देखकर ऐसा लग रहा था कि कुछ स्लैशर फिल्म की तरह भी ये हो सकती है। तो बहुत सारी उत्सुकता के साथ में मैं फिल्म देखने के लिए थिएटर में गया था। अब एक बेसिक प्रीमिस क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। एक प्राइवेट आइलैंड है जहाँ पर एक दुनिया का सबसे बढ़िया डाइनिंग एक्सपीरियंस, खाने का ऐसा एक्सपीरियंस देने वाला एक रेस्टोरेंट है जिसको एक शेफ़ ओन करता है। और दुनिया भर के कुछ बहुत ही चुनिंदा ऐसे लोगों को ये डाइनिंग एक्सपीरियंस लेने का अवसर मिलता है। अब यहाँ पर आ, कुछ बहुत ही अमीर लोग ही केवल जा सकते हैं, क्योंकि एक एक व्यक्ति आ, को बहुत भारी कीमत इस एक्सपीरियंस को पाने के लिए चुकानी पड़ती है, क्योंकि एक सेलिब्रेटेड शेफ है, उसके हाथों से वो कुछ अलग यहाँ पर इन सब लोगों को एक एक्सपीरियंस देने वाला होता है। तो जो जो लोग यहाँ पर गए हुए हैं, तो तीन बिजनेस पार्टनर्स हैं, एक पुराना सेलिब्रिटी है, स्टार है, उसके साथ उसकी उसकी एक असिस्टेंट है, पार्टनर या जो भी आप कहिए। इसके अलावा एक कपल है जो बहुत ज़्यादा अमीर है, एक फूड क्रिटिक है, उसका एडिटर है, और जो मुख्य कपल फिल्म का हमारा जो मुख्य कैरेक्टर है टाइलर और मार्गो, मार्गो का एक्टर Anya Taylor-Joy ने प्ले किया है। तो ये सारे लोग इस प्राइवेट आइलैंड पर बोट से जाते हैं और ट्रेलर से ही ये तो पता चली गया था कि इस प्राइवेट आइलैंड पर, इस रेस्टोरेंट में कुछ ना कुछ तो गड़बड़ हो रही है। शुरुआत में जिस प्रकार से इन कैरेक्टर्स को इंट्रोड्यूस किया गया है हमारे सामने, वो वाला पार्ट बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग था, बेसिक प्रीमिस बहुत इंटरेस्टिंग था। जब ये सब लोग इस प्राइवेट आइलैंड पर जाते हैं, जो मार्गो का कैरेक्टर है Anya Taylor-Joy का, वो किसी और के बदले वहाँ पर आई हुई होती है। तो जो शेफ की सहायक है, जो एक एशियन कैरेक्टर है, वो जब उसे देखती है तो एकदम देखते ही उसकी तरफ ज़रा तिरछी नज़रों से वो देखती है, तो पता चल जाता है कि कुछ <clears throat> वैसे ट्रेलर से ही पता था कि कुछ ना कुछ गड़बड़ हो रही है, पर जिन्होंने ट्रेलर नहीं भी देखा वो भी समझ सकते हैं उस एक लुक से कि भाई कुछ ना कुछ तो यहाँ पर गड़बड़ है। अब उस प्राइवेट आइलैंड पर जाने के बाद भी जो पूरा एक वातावरण जिस प्रकार से वहाँ का दिखाया ना भाई, वो देखकर ही किसी की भी, मैं तो आगे जाना ही नहीं चाहूँगा, मैं कहूँगा भाई मुझे तो यहाँ से रिटर्न जाना है, कोई एक्सपीरियंस नहीं लेना। तो इस प्रकार से ये पूरा आइलैंड उनका खुद का फार्म है, खुद ही वो फिशिंग करते हैं, खुद ही जो भी सी फूड वगैरह है वो खुद वहाँ पर सब कुछ सब्जियां वगैरह सब कुछ वो खुद ही करते हैं, ऐसा दिखाया है। तो ये सब बताते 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 अंत में वो उस रूम में आते हैं जहाँ पर शेफ, उसके सारे के सारे जितने भी उसके सहायता करने वाले दूसरे जो शेफ है वो सब सामने ही किचन है और ये लोग किचन के सामने ही बैठे हुए हैं। अब यहाँ तक का पार्ट जब हो जाता है, सारे गेस्ट से हमें इंट्रोड्यूस कर दिया जाता है, शेफ से हम मिल लेते हैं, तो ये सब कुछ इंटरेस्टिंग था। पर इसके बाद में फिर कहानी आगे प्रोग्रेस नहीं कर रही है ऐसा लगता है, क्योंकि एक समय पर आने के बाद में, लगभग फिल्म में आधा घंटा होने के बाद में हमें पता चलता है कि भाई कुछ बहुत ही भयानक या हॉरर या बिल्कुल किसी को ऐसे टुकड़े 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 करके ऐसा कुछ ना कुछ, ऐसा कुछ भयानक नहीं होने वाला, ये फिल्म कुछ और ही हमें एक्सपीरियंस देने वाली है। तो वो एक डर अंदर से तीस मिनट के बाद में निकल गया था। और जैसा कि मैंने कहा, कैरेक्टर्स को सब इंट्रोड्यूस करने के बाद में उनका यूज़ उतना बढ़िया तरीके से इसके राइटर डायरेक्टर नहीं कर पाए हैं। मार्क मिलॉट माइलॉट जो भी है, तो वो इसके डायरेक्टर है, जो इससे पहले तीन फिल्मों को डायरेक्ट कर चुके हैं 2002, 5 और 11 में। उसके बाद उन्होंने कोई फिल्म डायरेक्ट नहीं की, ज़्यादातर उन्होंने टीवी सीरियल्स को ही टीवी सीरीज़ को ही डायरेक्ट किया हुआ है। और 11 वर्षों के बाद में फिर पहली बार वो एक फिल्म को डायरेक्ट कर रहे हैं, The Menu. तो एक प्रीमिस बहुत बढ़िया से उन्होंने सेट किया था, पर उसके बाद वो उन कैरेक्टर्स का यूज़ उतना नहीं कर पाए हैं। ऐसा लगता है कि कहानी कहीं पर थम गई है, वही वही बातें फिर रिपीट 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 होने लगती है। अलग अलग डिशेस को हमारे सामने इंट्रोड्यूस कराया जाता है और फिर एंडिंग में जाकर फिर कुछ अलग होता है। आ, आ, जो अंत के जो पंद्रह मिनट है वहाँ पर जाने के बाद में ओवरऑल एक बढ़िया एक्सपीरियंस रहा और बिल्कुल आप एक बार तो इस ये एक्सपीरियंस ले सकते हैं। प्रोडक्शन वैल्यू फिल्म की बहुत बढ़िया थी, परफॉर्मेंसेस सभी के बहुत बढ़िया थे, कैमरा वर्क भी बहुत बहुत ज़्यादा सुंदर था। तो टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू से फिल्म एक्सट्रीमली वेल मेड है। आ, बाकी हाँ, कैरेक्टर्स का यूज़ और बढ़िया तरीके से किया जा सकता था। ये जो कुछ भी प्रीमिस उन्होंने सेट किया था उसे और ज़्यादा इंटेंस और डार्क बनाया जा सकता था इस पूरे हमारे एक्सपीरियंस को। ओवरऑल फिल्म अच्छी थी। अब इसके बाद थोड़ा सा स्पॉयलर्स के बारे में हम चर्चा करेंगे। आ, वैसे ये स्पॉइलर आप जान भी लेंगे तो कुछ ज़्यादा आपके एक्सपीरियंस पर फ़र्क नहीं पड़ने वाला। तो देखिए, ये जो शेफ़ है, एक प्रकार से जितना मैं समझ पाया कहानी को, उसको एक फ्रस्ट्रेटेड शेफ़ दिखाया है जो परेशान हो गया है, जो कुछ भी आजकल के जो एक हाई क्लास जो है, हाई सोसाइटी, उनके एक लोगों का सामाजिक भेदभाव भी एक प्रकार से फिल्म में उन्होंने कुछ सीन्स के माध्यम से दिखाने का प्रयास किया है। और उनकी जो डिमांड है, जो बस बाहर से एक खाने को अच्छा लुक देना, भले ही उसमें आपके पेट में कुछ जा रहा हो, नहीं जा रहा हो, कितना <laughs> जा रहा है, नहीं जा रहा है, पर बस एक डिश को बाहर से बस सुंदर बनाने का प्रयास करना, खाने का एक्सपीरियंस भले ही वो कैसा भी हो, और फिर उस जो डिश है उसको बाहर से बस दिखावेदार बहुत सुंदर बना दो। आपने देखा होगा कई सारे जो एक सेलिब्रिटी शेफ्स के शोज़ वगैरह भी चलते हैं, उसमें भी आप देखिए बस ऐसे सॉस डाल देंगे, ऐसे सॉस डाल देंगे, <laughs> डिश में बस एक लुक देने का प्रयास किया जाता है। तो ये सब कर कर के वो ये जो शेफ़ है हमारे फिल्म का मुख्य कैरेक्टर, वो फ्रस्ट्रेट हो गया है ये सब कर करके। और ये बात हमें तब पता चलती है जब एंडिंग में जो मार्गो का कैरेक्टर है वो एक उसके सीक्रेट रूम में जाती है, उसके पुराने पुराने सारे फ़ोटोज़ रखे हुए हैं, लगभग हर फोटो में उसका चेहरा उतरा हुआ हमें दिखाई देता है, चेहरे पर बिल्कुल भी उसकी खुशी नहीं है, पर एक फ़ोटो में उसका चेहरा बिल्कुल एकदम वो खुलकर हंस रहा है, केवल एक फ़ोटो में दिखता है जब उस वो उसकी बिल्कुल युवावस्था का फ़ोटो है और एक फास्ट फूड जॉइंट में वो शायद वहाँ पर काम कर रहा होता है। तो वहाँ बर्गर वगैरह लोगों को देना, वहाँ उसके चेहरे पर वो खुशी हमें दिखाई देती है, क्योंकि जो लोग वहाँ पर खाने के लिए आ रहे हैं उनको सस्ते में ज़्यादा कुछ पैसे लिए बगैर वो अपना पेट भर पा रहे हैं, वो एक चीज़ बर्गर वगैरह जो भी छोटी मोटी चीज़ है वो लेकर लोगों को वो खुशी दे पा रहा है, तो वहाँ पर उस शेफ़ के चेहरे पर हमें खुशी दिखाई देती है। और उस शेफ़ के अंदर ये बात है कि वो लोगों को खुशी देना चाहता है, पर सोसाइटी का जो प्रेशर है, लोगों का जो प्रेशर, बाहर से बस दिखावेदार डिशेस बनाते जाना, वो कर कर के ये शेफ फ्रस्ट्रेट हो गया है। वो नहीं करना चाहता ये सब कुछ कि बस दिखावे के लिए वो डिशेस को सजाता जाए, वो अपने कस्टमर्स को जो खाने के लिए वहाँ पर आ रहे हैं उनका पेट भी वो ठीक से भर नहीं पा रहा, उसको अंदर से संतुष्टि नहीं मिल पा रही, और ये फ्रस्ट्रेशन उसका इस लेवल तक बढ़ गया है कि बाहर से बस परफेक्शन हमें चाहिए, ताली बजाते ही सारे के सारे उसके जो सहायता करने वाले जो दूसरे शेफ है वो एकदम से सावधान मुद्रा में आ जाएंगे, और ये सब कर करके वो फ्रस्ट्रेट हो चुका है, और उसका ये फ्रस्ट्रेशन फिर वो हमें दिखाई देता है कि सो कॉल्ड परफेक्शन हमें डिश में लाना है। और इसी कारण से आप देखिए एंडिंग में मार्गो का जो कैरेक्टर है वो ये बात समझ जाता है कि यार उस एक फ़ोटो में केवल ये हंसते हुए मुझे दिख रहा था, तो अगर इसे मुझे खुश करना है तो ये जिस बात से, जिस कारण से अंदर से दुखी है ना, <clears throat> उसका वो दुख दूर करना होगा। तो वो वहाँ पर मांगती है कि मुझे भाई एक सिंपल सा चीज़ बर्गर केवल चाहिए। और वो जब ये बात कहती है ना, जो शेफ शुरुआत से बिल्कुल गुस्से में था, एकदम फ्रस्ट्रेटेड था, उसके चेहरे पर अचानक से अंदर से खुशी आ जाती है। हालांकि वो दिखा नहीं पाता वो खुशी अपने चेहरे पर तुरंत, पर वो पता चलता है। और वो इतना पैशन से उस चीज़ बर्गर को बनाता है, जो टिक्की है, चीज़ स्लाइस है, वो बंस, वो इतना एकदम पैशन से वो चीज़ बनाता है। और देने के बाद में जब मार्गो को वो चीज़ बर्गर देता है, वो खाती है, और जब वो उसकी स्तुति करती है कि यार हाँ मैं संतुष्ट हो गई हूँ इस चीज़ बर्गर से, वो वो शेफ़ को अंदर से खुशी मिलती है। और उसके बाद वो उसे जाने देता है, बाकी सबको छोड़कर केवल वो मार्गो को जाने देता है। और वो जाती है, छूट जाती है उस आइलैंड आइलैंड से, बोट से बाहर निकल जाती है, और बाकी सबको ये शेफ़ उड़ा देता है, जला देता है।
कुल मिलाकर मतलब एक बहुत डार्क ह्यूमर के साथ में एक सटायर हम कह सकते हैं। आजकल के जो सो कॉल्ड सेलिब्रिटी शेफ और उनकी सो कॉल्ड सुंदर दिखने वाली डिशेस जो लोगों को ना पेट भर पाती है ना उनको खुश कर पाती है, पर बस एक हाई सोसाइटी का प्रेशर और बस दिखावे के लिए सुंदर सुंदर नाम दे दो, सुंदर सुंदर <laughs> डिशेस की बात जो लोगों के सामने परोस दो, भले ही वो अंदर से हमें खाने की संतुष्टि दे पा रहे हैं या नहीं दे पा रहे, ये बातें कोई मायने नहीं रखती। उसके पीछे बड़ी बड़ी कहानियाँ चिपका दो, जैसा कि हमारा ये फिल्म का सेलिब्रिटी शेफ भी बड़ी बड़ी कहानियाँ लोगों को सुना रहा था। तो इन सब बातों पर फिल्म में कटाक्ष किया गया है, तंज कसा गया है। और एंडिंग में जब वो चीज़ बर्गर मांगती है, उसके बाद वो शेफ के चेहरे पर की खुशी, उसकी संतुष्टि कि हाँ मैंने एक अच्छी चीज़ मैंने अपने कस्टमर को खिलाई है। अब ये अमेरिकन फिल्म है, यूएस की फिल्म है, तो वहाँ पर चीज़ बर्गर वगैरह बहुत कॉमन सी बात है, वहाँ का उनके कल्चर का वो एक खाने का हिस्सा है, इस कारण से उन्होंने चीज़ बर्गर लिया। इसी फिल्म को अगर भारत के कॉन्टेक्स्ट में हम अगर इसको ढाल दें भारत के परिप्रेक्ष्य में, तो यहाँ पर कुछ एक लोकल जो भी खाद्य संस्कृति है हमारी, महाराष्ट्र में जाएंगे तो पूरन पोड़ी हो, आप दक्षिण भारत में जाएंगे तो जो भी मसाला डोसा हो या इडली हो या जो भी अन्य अप्पे वगैरह, अप्पम वगैरह जो भी लोकल डिशेस होती है, या मध्य प्रदेश में अगर आप जाएंगे तो वहाँ पर मालपुआ हो या फिर दाल बाफला, या राजस्थान में जाएंगे तो दाल बाटी, या अलग अलग जो राज्यों की खाद्य संस्कृति है अपनी, तो वो डिश जो हमें संतुष्टि भी देती है, स्वास्थ्य के लिए भी अच्छी होती है, वो बातें एक प्रकार से इस फिल्म के माध्यम से अगर भारत के परिप्रेक्ष्य में इस फिल्म को अगर बनाया जाए तो वो किया जा सकता है। आजकल हम देखते हैं कि बड़े-बड़े जो multi cuisine multi cuisine restaurants वगैरह होते हैं, वहाँ पर आप जाइए, खाने के नाम पर बस <laughs> वो मल्टी क्विजिन रेस्टोरेंट में जाने के बाद में तो वो डिशेस, उनके नाम इतने विचित्र वियर्ड से, मन में यही प्रश्न आता है कि भाई जो बात सिंपल है, उस सिंपल तरीके से हमारा पेट भर सकती है, हमें संतुष्टि दे सकती है, उसके लिए आप बस एक अंधी दौड़ में दौड़ते जा रहे हैं। बस दुनिया ये सब कर रही है, दुनिया में ये सब कुछ हो रहा है और हमें कस्टमर को लूटना है। एक सिंपल सी डिश, सिंपल सी डिश अगर हम बना के देंगे तो उसके लिए तो ज़्यादा चार्जेस हम नहीं ले सकते ना, तो उसी को तोड़ मरोड़ कर उसका कचरा बना दो, एक सुंदर से ऊपर से अच्छा उसको लुक दे दो केवल, और हो गई आपकी एक अलग डिश तैयार। तो इसी बात पर एक तंज इसमें कसा गया है। तो एंडिंग तो भारत के परिप्रेक्ष्य में अगर इस फिल्म को बनाया जाएगा तो जिस भी राज्य में आप कहानी को स्थित रखिए, वहाँ की एक लोकल खाद्य संस्कृति से जुड़ी हुई सिंपल सी डिश की है, या, या पराठा बना कर दे दे सिंपल सा, पिज्ज़ा वगैरह उस पर इतने सारे वो बात छोड़ दो, सिंपल सा पराठा मुझे ला करके दे दे। या महाराष्ट्र में तो भाई पूरनपोली बना दे, इतना क्या तू फालतू की मल्टी क्विजीन वगैरह डिशेस वगैरह बनाते जा रहा है। तो ये कुल मिलाकर मैं जितना समझ पाया फिल्म से, तो कुल मिलाकर कंसेप्ट फिल्म का बहुत अच्छा था। हालांकि मैं फिल्म को और थोड़ा डार्क और इंटेंस अगर होती तो हमारा एक्सपीरियंस और बढ़िया होता, पर ओवरऑल मुझे फिल्म पसंद आई है।
तो मैं The Menu को दूंगा eight out of ten stars. Parental guidance की बात करें तो सेंसर बोर्ड ने फिल्म को भारत में ए सर्टिफिकेट दिया हुआ है, अमेरिका में भी आर रेटेड फिल्म को कहा गया है। पर मुझे वैसे कुछ बहुत एक्सट्रीम ऐसा वायलेंस फिल्म में दिखाई नहीं दिया। आ, बाकी सेक्स और न्यूडिटी भी कुछ नहीं थी फिल्म में। पर हाँ, ए सर्टिफिकेट के साथ फिल्म में रिलीज़ किया गया, फिल्म को रिलीज़ किया गया है। <clears throat> और जो कुछ भी थोड़ा बहुत वायलेंस है वो बच्चों की दृष्टि से तो सही नहीं है, तो हाँ, बच्चों के साथ देखने के लिए इसे मैं बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूँगा। बाकी दोस्तों, आपने अगर इस फिल्म को देखा है तो आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा मुझे अपने कमेंट में अवश्य बताना। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को Subscribe कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलना। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।